हलो दोस्तों, एप्लाइड फिजिक्स आ सब्जेक्ट डिप्लोमा एंजिनियरिंग जीटियू ना पहला सेमेस्टर नी अंदर ओफर थाई छे एना मोस्ट आइमपी टोप थर्टी एग्जम्पल्स एना त्रीजा भागमा अपनो स्वागत छे पहला बे भाग नी अंदर आपने जोए आता है ने बाके ना चवुद एक्जम्पल छे ए आ वीडियो मा आपने जोवाना चे जहां सब्जेक्ट माटे मोस्ट आएमपी छे तुमित्रों शरुवात करिए एग्जम्पल नंबर जीरो आएग्जम्पल ने जीरो नंबर इतला मटे आपे लो छे के आए 20 किलोमीटर नू अंतर कापे छे तो कार्नी स्पीड मीटर पर सेकंड मा शोदो आ टाइपनो एग्जम्पल पुछाए एले सवती पेला आपने लाख्ये स्पीड इस इक्वल टू डिस्टन्स ट्रावेड पन टाइम आपने बताने खबर छे जड़ा पेटले कापेल अंतर नाशेद मा समय कोई पन यूनिक टाइम माजे अंतर कापेलो ए इने केवाए जड़तर तो अहिए कापेलो अंतर छे 120 किलोमीटर एना मारते लाग्टो टाइम छे 21 लाग तो एना बराबर जड़ब केवाए 120 अपन्टू मींस 60 किलोमीटर पर अवर ए आ कार्नी जड़ब छे अपने डिफिकल्टी लेवल वधारता जैसु अने आ चेप्टर ना अग्रामा अग्रो प्रोब्लेम पन अपने बद्धाने गणत आवर से अहिए सूप चियू छे कार्नी स्पीड मीटर पर सेकंड माश्रो दो अहिए कार्नी जड़ब जिये चे स्पीड छे केमा अमड़ी किलो मीटर पर अवर तो कन्वर्जन के वीरते करू ए आपने जोईए तो सोधी पेलारी ते आवीरते लगवानू स्पीड इस इकोल टू सिक्ष्टी किलो मीटर पर अवर आम लखे शुकाई प्रवर सेम चे आपने खबर छे एक किलो मीटर एटले केटला मीटर तो आखाग एक कलाक एक केले मिनिट थाए 60 मिनिट अने एक मिनिट एटले 60 सेकंड तो कलाक ने सेकंड मां कन्वर्ट करू होई तो आवीरते कराए 1 आवर इस इकोल टू 60 इंटू 60 that is 3600 सेकंड एले जिहां कलाक लखे लो होई तियां छोत्री सो सेकंड लखी शकाई अब आपना हिया ज 400 सेकंड आम पर लखी शकाई जो एछे ने अवर एटले कलाक एटले के 400 सेकंड साइट गुनिया साइट हुए आ एक्वेस्चन ने साधरूप आप तो साइट से हुटी जासे हजर नाचेद मां साइट एलांसर आउसे 16.67 मिटर पर सेकंड तो मित्रो आवीरते युनीट छे एनु कनवर्जन करी शकाई आ मात्रव एक example छे आवा घणा बते examples छे एन इंदर ती निकड़ी शके के जनी अंदर युनीट एला कि एकम होए एनु कनवर्जन करवानी जरूरिया तु भी थाई तो आ मेथड थी unit छे नु कनवर्जन करवानु आउक प्रब्लम बधा नाव श्ट्रींग इसुर्कुलर पाथ एक पथर चे एन्ने दोरी साथे कि वाँड़ेलो छे उन्ने गोड फरे जहाँ पथर 0.5 मिटर त्रीजचे ना गोडाकार मारग माँद फरे चे उन्ने त्रीजचे आन्ने कि वह त्रीजचे रेडियस ए चे 00.5 मिटर और अठी आप यह 20 revolution पर 2 सेकंड, यह 2 सेकंड इंदर, 1 अम एक, अने बे, यहां पचास 20 revolution फरेज, it completes 20 rotation in 2 सेकंड, find out angular and linear velocity of the start, आ एक्जाम्पल जित्यों नी एक्जाम मा पुछायालो चे, हवे के वी ते गणुम में आपड़े जोई है, आब जो इंगलिश मा लखेलू चे, आब जो गुज्राती मा लखेलू चे, तमारे कोई पने एक साइट जोवालू चे, distance traveled in one rotation, विचे आरे पत्थर एक rotation पूरू घर से, त्यारे एक केटलू अंतर कापसे, obviously एना परिग जेटलू, अब तुर नो परिग छे, एना जेटलू अंतर आप पत्थर जे चे एक आपसे, आम एक rotation करे, तो इंधी start कर एना परता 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 पर चोई आवे, तुर ना परिग जेटलू, परिग मांटनो शुत्र आपने कबर चे, 2 pi into r, अथवा pi into d, radius आपने चे 0.5 meter, तुर माइ डिस्टंस, radius बराबर 0.5 meter, मुको एतला answer आउसे, 2 into 3.14 into 0.5, 3.14 meter, एक rotation फर से, त्यारे आप अथर जेछे, एक 3.14 meter जेटलू, अंतर कापसे, तो केटला rotation फर चे जोवा, 20 परी ब्रह्मन पूर्णा करेछे, एक rotation मा आटलू, तो 20 मा केटला, multiplied by 20, एले 22 ते आउसे, distance traveled in 20 rotation, 20 परी ब्रह्मन मा कापेलू अंतर, बराबर 20 पूर्णा 3.14, एले 62.8 meter, एले 2 सेकंड मा आ पत्थर 62.8 meter जेटलू अंतर कापसे, अंतर आपेलू छे, टाइम आपेलू छे, तो वेग गणत आवले आपने, वेलोसिटी वेग बराबर, लिनियर डिस्पेस्मेंट ना चेदमा टाइम, चोकस दिसा मा कापेलू अंतर, एन ना चेदमा समय, तो कापेल अंतर छे 62.8 meter, आने एनो टाइम छे, 2 सेकंड, तो एले वेल्यू मुको, 62.8 divided by 2, 31.4 meter per second, that is the linear velocity of this storm, आजे पथर छे, एनी रेखियो वेग, एथर से 31.4 meter, अवे अही आपुछे लूँछे, कोनी यह वेग, एडले के angular velocity पुछे ली छे, तो angular velocity जारे पुछे ली होई, तेर अनुए वेशन हाऊ से, angular velocity is equal to angular displacement ये ना चेतमा टाइम, खाली वेलोसिटी होई, तो displacement ये ना चेतमा टाइम, एंगूलर हो तो भी एंगूल लेवानू, कोनी यह वेग बराबर कोनी या अंतर ना चेतमा समय, एले के अहां जे आ स्टोन छे, एक केटलो खूनों कवर कर स तो केटलों कोनी यह अंतर कापसे, तो केटला खूनों थासे, एक rotation फरें, तो 360 degree rotation थासे, एले के 360 degree अंतर कापसे, अविरते लखी शकाई, एक rotation बराबर 360 degree, अत्वा ये रेडियन मा कनवर्ट करू होई, तो ये ना बराबर थाए 2πाई रेडियन, 360 degree ये अटले पाई रेडि से, एक rotation मा, 360 degree अत्वा 2πाई रेडियन, पड़ें, ये वीश rotation थे, तो वीश rotation मा केरलों थाए, 20 गुणिया 2πाई, पर इक गुणिया 20, ये कापे नूं एंगूलर डिस्प्लेस्मेंट थासे, 20 इंटू 2πाई, पर 2 सेकंड, वे अनस हाधिरू आपी दो, 20 गुणिया 2 ना श ये वद्विश करो, ये अंटले, 62.8 raiden पर सेकंड, इस अंगूलर वेलोस्टी ओफ लेलोस्य रेडियन पर सेकंड, अचे पत्थर, गोलडां फटीक्ति अने लिनिए वेलोसीती से, वेलोसिती साते, वेलोसीती साते, वेलोसीती सात थांचे, 62.8 रेडियन पर सेकंड, आउ ट्विस्ट करी ने पुछाई शके छे तो ए तंवने आ स्टेप्स आवड ताह से तो कमेधे नो क्षोच करी ने पुछाई एपड आपने गणता आवड से हथले इना जर्व एग्जेंपल हाव आपने पने थी करता इना करता थोड़क जुद एक्जम्पल जोई है एक्जम्पल नम्पर 18 मास ओफ 10 किलोग्राम इस फोलिंग ओन अर्थ विथ एक्चलेरेशन ओफ ची यह 10 किलोग्राम नूँ दर्ड छे आएक 10 किलोग्राम नूँ वजण नियुचे दर्ड छे ए निचेनी बाजु अपड़ी रही हुचे आवीरत आम च तो मित्रों आहिंँ एक नानकड़ूएव्फेशन छे एापने यादर राक्षू है यादर राक्षू ए यादर राक्ष्वाने टेक्निक कई छे ये पड़ आपले जोईसू पोरस इसक्ट में अगें टले अग्लोए ठीक्ष्ण आहिओ मास एटले दर्द अन्ने एक्सेलरेशन एटले प्रवेट बीजा शब्द मा कहिए तो M into A एटले मा मा ए बर्ड अथ्वा ताकात नूँ श्वरूप छे अपला सस्त्रों मा प्लकेलू छे के मा जे छे शक्तिनू स्वरूप छे पड़े शक्ति नहीं पड़े थाकात तरेक याद राखवानू बर्ड मा छे बर्ड आपए बर्ड बराबर मास इंटू एक्सेलरेशन एक्सेलरेशन हवे आपन ने याद रिगते से हवे आई यह जो मास इस इकोल तु 10 किलो ग्रम जी एक्सेलरेशन एटलेके प्रवेगा पियालोशे 9.81 मतर पर सेकंड स्क्वेर तो एंट रूपा आपको इन्टू मिल्रिकीड़स था से अजीए 98.1 किलोग्राम मीटर पर सेकंड स्क्वेर तो आनो युनित आउसे बड़ नो एकम छे तो आ किलोग्राम मीटर पर सेकंड्स ट्वेर एना भदले न्यूटर लगी शकाए तो आ थेग्यों आन्सर फोर्स इस इकल टो 98.1 न्यूटर एला वजन्यू जार नीजे पड़तु होसे अगलादरी के 100 टन आपे लूए तो सो गुणिया हजा एटले एक लाख किलोग्राम थाई एकसलेजरेशन छे यह वन आपे लोग्राम अत्वा 9.8 वन आपे लोग्राम जे आपे लोग्राम एला एला एना मल्टिप्लिकेशन करी अने बड़ छे एए फाइड करी शकाए थोड ड्राइवर एप्लाइड ब्रेक ओन आ कार विद 404 किलो नुटन तेन फाइंड आउट डिकलेरेशन ओफ द कार पेली नजरे जोत आपने हम थेका एक्जमपल आपने आवड से नहीं पन अगण नोई जे एक्जमपल छे एना जहो जा एक्जमपल छे जो ड्राइवर 4 किलो 2Newton and acceleration फ्रव allein जेकते नियाद करूंद माताजी सुखे जहें से स्वेर और मास इन्टो अक्सलेरेशन फ्रवेक थुकितरय जोब एव थल्व के लों नाउन और 6 किलो वहतवर किलोग्राम फॉर्स अपने लोँ छे 4 किलो नुटन ऍटले 4000 तो सुत्रों मा केलियो आज एक्वेशन चे, force is equal to mass into acceleration, यह मा value मो को, यह त्यान राखवान हूँ, kilonewton चे ने newton मा फिर विनाख, आखा सब्जेक्ट निंदर, जहां पन जरूर पड़े, त्यान साथी पहला Newton ने kilonewton मा, sorry, kilonewton होई तो यह ने newton मा convert करवान, तो यह आउसे 40 2000 newton बराबर 2000 kg into acceleration, तो acceleration मढ़ी जासे, acceleration बराबर minus 4000 upon 2000, यह माइनस 2 meter per second square, माइनस सुकाम आवे चे, कारण के ए वेग घटे चे, ब्रेक लागे एटले यह पेला फूल वेग असे भी, तिरी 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 घटा घटा जिरो थी जासे, एटले यह माइनस निस्तानी आवे चे, ए वेग सतात घटो जाई चे, 2 meter per second square, यह आप प्रोब्लेम नो अंसर चे, यह आउसे, मात्र, एकन एकन एक्वेशन तमारे यादर आख पानों चे, force is equal to mass into acceleration, मित्रो 30 example गणवान चे, 20 example चे, यह अग्यार example गणवान चे, बद्दा जे एक्जांपल, the most IMP चे, अने आपने object with a mass of 50 kilogram is rotated in a circle with a radius of 2 meter at a constant speed of 60 meter per second, पहली ने जरेव लागे चे, का एक्वेशन आपने नहीं आवड़े, मित्रों confidence राखो, आपने आवड़े चे, जो लगता जी है, सू के चे, एक तो आपने I question आवड़े, अगरो example पूचे ने, माता जी ने याद करवाना, है माता जी, force ब किलोग्राम मास आपेलो चे, तो centrifugal force, centripetal acceleration, प्रवेग आपने फाइंड करवो चे, तो इना मटेनू सूत्र चे, V square upon R, वेलोसिटी नो वर, नाचेद माँ रेडियस, ये थेयरी मा आपने बणे गया चे, आपने थेयरी पन तयार करेली चे, तो केंदर गामी प्रवेग, य आपर V square upon R, तो वेलोसिटी ये आपेली चे, 60 meter per second, ये शिक्टीनो स्क्वेर, meter per second, ये नो स्क्वेर, नाचेद माँ रेडियस आपेली चे, 2 meter, तो 16 meter square, ये मिटर मिटर उडी जासे, तो बाकी सूरे से, 60 स्क्वेर ना चेद माँ बे, साइट माँ बार गे तो चत्री सो, ये मिटर पर second square, तो आप प्रवेग मढी गे, आजी पत्थर सूचे, पदार्थ चे, ये गोल फरे चे, आम एक सार गोल फरे चे, ये नो मास आपेलू चे, तो ये प्रवेग मढी गे, तो ये प्रवेग मढी गे, तो फोर्स मढी जाए, बराबर मातला जी नियाद करो, सेंट् सेंट्रीपेटल फोर्स, तो मास आपेलो जे 50 किलोग्राम, प्रवेग आपेलो चे अधार सो, तो पजास पुनी 8-फोरे ले नियाटी थाउजन किलोग्राम पर किलोग्राम मीटर पर सेकंड स्वेट, इना बराबर था से नूटन, सो सेंट्रीपेटल फोर्स बराबर 90,000 न्यूटन अत्वा 90 किलो न्यूटन आप प्रोब्लेम नो अंसर आवी त्याओ से आपने आप प्रोब्लेम आवड से आनी अंदर ट्विस्ट किया आओ से मास चे बदलाई जाए, रिडियस ना बदलाए डामेटर आपेलो होए और वेग जाए चे शिक्ष्टी ना बदलाए को विजो आपेलो होए तो आपने स्टेप्स आटलाच फोलो करवाना रेसे एना पच्छीनों एक्जम्पल एक्विस्मी एक्जम्पल आपन थोड़ो जु मूँ थाई चे, 180 किलोमेटर पर आवा, एक कलाग मां 180 किलोमेटर जेटलू अंतर कापे, एनी स्पीडे एक कार चे गोड फरी रही चे तो एने सुरक्षित जड़ब जाडववा माटे ट्रेक नो बेकिंग एंगल सुँ होगो जुई, तो बेकिंग एंगल एकले सुँ, ए थेयरी मापे बनी गया चे, या फरी पाचे जुई ये बेकिंग एंगल एकला आ एंगल, जेहांकर कार टॉन ले, त्या तमें जुईयो तो बेकिंग एंगल केटलो राखो, ए नकी कवरा माटेनू सुत्र चे, टेन धीटा बराबर, आपने जुईये, पेला जुईये रेडियस, जड़ब आपेली चे 180 किलो मेटर पर आवर, तो किलो मेटर पर आवर चे, एने सौधी पेला मीटर पर सेकंड मा कनवाट करू, तो 1000 मीटर नाचेद माँ छत्री सो सेकंड एडले स्पीड हाऊ से, 50 मीटर पर सेकंड, तो आ कार जे छे, ए 50 मीटर पर सेकंड थी, आम रोटेट थाई रेज, ए तियां थी मूह थाई चे, अवे बेकिंग एंगल माटेनू सुत्र चे, 10 थीटा बराबर, V स्क्वेर अपों आर जी, आए एक्वेशन अतियार आपणे याद राखे लेवानू छे, थियोरी इंदर आपणे याद राखेलू छे, एक्जम्पल माँ जरूर पर से, तो V स्क्वेर यह वेलोसिटी आपड़ी चे 50, एनि वेल्यू मूको आई त्यान राखवानू वेलोसिटी मीटर पर माँ कनवर्ट करवा, तो यह वेल्यू मूको पचास नोवर्ग एना चेदमा आर डेडिस आपली चे 600 मीटर, जी बराबर आपली चे 9.81 मीटर पर सेकंड स्क्वेर, 600 मीटर उनि यह जी बराबर 9.81 मीटर पर सेकंड स्क्वेर, तो तेन थिटा बदूडी जासे, मीटर तो यह बदूडी जासे, तेन थिटा बराबर आउसे 0.4247, तो थिटा बराबर आउसे 10 inverse, 0.4247, कल्क लेटर माँ 10 inverse यूज करता हापने हावड़ हुई जूई है, 9 वर्तो यह तो सिखी लेवानू, 10 inverse shift करो, अन पचे 0.4247 करसो, तेन थिटा नि वेल्यू आउसे 23.02 डि अगले हो, चोई ए तो कार चे slip थासे नहीं, उथली पढ़ से नहीं, जो सिधो रस्तो होसे तो यह उथली पढ़ से, तो यह तो यह तो यह से रेसिंग ट्रेकोई, तो यह 3.02 डिले शूटा है कार चे उथली न पड़े, तो आधे जी वेकिंग एंगल नो एग्जांपल, आवाए एक्जाम्पल गणी बदी रिते पुछाई शके छे तो आ स्टेप्स छे ए तमारे फोलो करवाना रेसे एना पचीनु एंगल एना पचीनु एक्जाम्पल मित्रो आजे आपडे बदीज टाइप ना एक्जाम्पल कवर थाए एनो प्रायास करिये छे प्रेक्टीस तमारे जहते करवानी छे मुँँ तमने खाली बदा स्टेप समझावीद हो छे के वीट दे आए एक्जाम्पल छे ए गणवाना रेसे एना डिटा आवीट दापेलो छे अ कनों बोलो 40 गिलोग्रम मास 40 किलोग्राम नो एक तोपनो गोळो छे ए पुप ज़ं प्रतिकालाग और रेपरास करे मुट्टो गोळो छे तोपनो गोळो आवगन ला फेक्तों हा मावज चाने मास 40 किलो घ्राइब छे स्टव यहले बे भाग चे तो बिजा भाग नो वेग सोधवानों चे तो मित्रो आ टाइपने एक्जेंपल माटे नो एक्वेशन चे लो ओफ कंजर्वेशन आउफ मोमेंटम वेगमान सर्रक्षण नो नियम mv बराबर m1v1 प्लास m2v2 थियरी मा आपने भणी गया चे अत्यारे एनो उपियोग केविट को आ खरो वो एाप्णे जोईशन तो यह मास जे च्या पैलू छे टोटल मास जी 40 ए चीलो ग्राम जो पिलिजल्आइन मा पैलू मास जे तोपनों गोडशे ओमास जिसं इन्हें पेलो छे, विलोसिटी ओफ टोटल मास फिफ्टी फोर किलोग्राम पॉर अवर, M1, यहले के पेलू जे मास चे, पेलो टुकलो चे, टोटल 40 किलोग्राम चे ना बे भाग ताई चे, पेला भाग नो मास चे 15 किलोग्राम, और पेला भाग नो वेग नथी आपेलो, यह स्थीर चे वो आपेलो, जो एक टुकलो 15 किलोग्राम वजन नो होई, यहले के यह स्थीर चे, तो यहनो वेग आवसे 0, यहले V1 is equal to velocity of one piece, that is 1, जो यहाँ यहाँ पे देटा में, if one piece of mass 15 किलोग्राम is at rest, 15 किलोग्राम वजन स्थीर थाई जातो होई, तो बिजा टुकडा नो वेग सोथ, यहले V1 बराबर 0 छे, M28 ले बिजा टुकडा नो मास एक यहलो थासे, प्रोटल मास 40 किलोग्राम छे, एक टुकडा नो मास चे 15 किलोग्राम, तो बिजा टुकडा नो मास आउसे 40 मैंस 15 एटले 25 किलोग्राम, तो फाई अने V2, यहले velocity of second piece, यह आई यहां, फाईंड करवानू, छे, यह शोधवानू, चे, तो के वीट टे शोधशू, बस आ सुत्रमा वेल्यू मूखो, M बराबर 40 किलोग्राम, V बराबर 54 किलोमीटर पर अबर, M1 एटले 15 किलोग्राम, V10, M2 एटले 15 किलोग्राम, V2, अनोन एक सुत्रव, एक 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 टो से, आपने मढ़ी जासे, आब यह एनों मुल्लिकेशन आउसे 1200 साइट, आना बराबर आउसे 25 V1, सोरी यहां V2 आउसे टाइपिंग मिस्टेक चे बदो जड़वती करिए जे नेटला हिया आरी ते नानी नानी पूल रही गे चे यहां आउसे V2 गुजराती यान इंगलिस पीमा करेक्शन करी दीजे राइट यहले V2 बराबर आउसे 86.4 km per hour एक वी साइट भागिया पचिस कर सो यहां आनसर जे चे यहां आवी रिते आवी जासे I hope कि आप प्रोब्लेम बदा ने समझेगे हो से वेगमान सारक्षन नो नियम एनो प्यो करी आने आ ताइपना प्रोब्लेम चे यह सोल करवाना रह से यहां किलो मिटर पर आउवर माँ वेलोसिटी मढ़े चे एने कदा जो मिटर पर सेकंड माँ करवानों फाइन करवा माटे किदे लुए आवी रिते मिटर पर सेकंड माँ करी सकाई 86.4 multiplied by 1000 divided by 3600 एले वेलोसिटी आउसे 24 मिटर पर सेकंड आवी रिते चे एग गणता अपने बदाने आवड से मिटरोस 23 में एक्जांपल जोई आवे आ प्रोब्लेम तमारे चाते गणवानों चे यह वीडियो स्टोप करी दो और चाते गणवानों प्रयास करो पजी चेक करो के तमारों आणसार आनी साथे मेच थाई चेकन 4 किलोग्राम और 10 किलोग्राम वजन धरावती बे कार स्थीर चे चेर आ टाइपनों एक्जांपल पुछाएं एटले पेला वेगमान स्वरक्षन और नियबला कि देवानो M1 V is equal to M1 V1 plus M2 V2 बे मास आपेला चे M1 एक 4 किलोग्राम नी कार चे बिजी 10 किलोग्राम नी कार चे बंदिना वेग आपेला चे 10 किलोग्राम वजन धरावती वेग वजन धरावती कार 5 मिटर पर सेकन वेग साथे आगल वते चाहिए तो जमीनना संद्रप माँ चार किलोग्राम वज़न वाड़ी कार नो वेग सुथों बीजी कार छे एनो वेग सुथ वानोचे equation M1 ए मेरे total mass तो बीजी कार नो total mass केल लूँ थाई एक कार नो वज़न 4 किलोचे बीजी कारनो वज़न 10 किलोचे तो total mass थासे 4 वत 10 बराबर 14 किलोचे अने बही नो वेग के पलो आपेलो छे, भटकाई जाए छे, स्वरी आगल वदे छे, त्यारे नो वेग आपेलो छे 0, मूस्ट तुवर्ड्स इट विथ वेलोसिटी अफ दिस, ये बही जेरे अथडा से, त्यारे नो वेग था से, 0 था से, राइट? त्यार पचे, M1 मास ओफ 1 का, एलो छे 4 किलो ग्राम, अने वेलोसिटी अफ वेलोसिटी अफ रुन पीसे, एन अथि आपेलो छे 5 किलो ग्राम, एन वेलोसिटी अफ 2 पीसे, 5 मिटर पर सेका, तो M1, V1, M2, V2, अने Mv, आप बदी वेल्यू यह जो लखे लिए चे, एक्वेशन मा मुखी दीए, एलिए 14 किलोग्राम टूटल मास था से, मल्टिपाइट वेलोसिटी यहले 0, 4 M1 बराबर 4 किलोग्राम, V1 बराबर unknown, M2 बराबर 10 किलोग्राम, V2 बराबर 5 मीटर पर अने माइनस एटला माट आवे छे, कि बोथ कार्स आर मुविंगी इन ओपोजिट डिरेक्शन, बन्ने कार्नी जे दिसरा छे, अलग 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 छे, एटले वेलोसिटी माइनस मा आवे छे, जो एक अधनी समझतू होई, तो बेनी साइन छे, एक सर्किया से, बन्ने पोजि और आवे छे नंबर, एक्जांपल नंबर 24, आ मोज्ट आहिं प्छे, आ टाइपना एक्जांपल चीक्षांपल चेक्विंगे लिए एक अधनी एकजांपल मा पुछा से, एने माट्ने मात्रे एकजी एकज़ेशन छे, आपनी याद राखवानू छे, तेरी याद ना रख V, याले, volume of the room, याले, याले, volume of the room, और auditorium is 8000 meter cube, याले, जे auditorium चे नूँग कद आपे लूँचे 8000 meter cube, A, याले, total sound absorption, याले, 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 पेलूचे, पचीस सो, O, W, U, याले, open window unit, A, याले, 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 याले एकम ओपन विंडो यूनिट ओडबल्यू यू हो जोई है अने टाइम टी एनो यूनिट सेकंड मा हो जोई आटनों ध्यान राखवानू छे हवे आए एग्जम्पल ट्विस्ट करेने केवी तर पुछाए ए आपने जोईशुँ जो अट्विस्ट करेने आवी तर पुछाए एक शावाना ओडिटोरियमनू कद 20 मिटर बाई 10 मिटर बाई 5 मिटर चे रिवर्बरेशन टाइम डे सेकंड चे कुल ध्वनी शोषम टोटल एब्सोर्प्शन कोईफिशन सोदू तो पेला जे डेटा पेलो चे लखी दहिए ती बराबर रिवर्बरेशन टाइम टू सेकंड वोल्यूम ओफ रूम अनू कद करलू थाए 20 बुणिया पाच 20 बुणि अनुचल लखेलो चे तो आनि दर्वधी वेल्यूम की दहिए ती बराबर बे सेकंड आ पेलो चे 0.161 वोल्यूम आ पेलो चे 1000 मिटर क्यूब नाचेदमा ए तो बस ए ने सुत्रों नो करता बनाओ एले ए बराबर आउ से 161 नाचेदमा बे तैस इक्वल तो 80.5OWU ओपन विंडो यूनिट तो आ थी जो एकदम सिंपल प्रोब्लेम नू सोलुशन जिटिवनी एक्जम मा चार थी छो मार्कस मा आ टैप ना प्रोब्लेम पुछायला छे अने पुछावानी पूरे-पूरी संभावना छे तो आई होप क्या तमने समझागी होसे हवे पाच ए इमा वचे तमने एक नन्हगरे बात करी दे के मित्रो आ वीडियो जे छे इमा थी तमने समझागी छे के नहीं एक कमेंड बोक्स मा खास लग छो जे थी करी ने अपने समझावानी जे समय आपने बदा आप ये ची ए ए फ्रुट्फुल छे के निया आपने ख़ब्लेम एक वाजी जे छे ए हवा मा वहतो होई त्यारे एन्हों वेग आपेलो छे 340 मिटर पर सेकंड राइट एन्ही फ्रिक्वेंसी आपेली छे 256 हर्ट्स तो एन्ही तरंग लंबाईनी गणतरी करवानी छे तो एन्हा मटे एक एक एक्वेशन छे अपने अतियर याद नहीं राखिये वेलोसीटी ओफ सांड वेव ए आपेलो छे 360 मिटर पर सेकंड फ्रिक्वेंसी आपेली छे 256 हर्ट्स तो 56 साइकल पर सेकंड अथवाय ने क्यावाई हर्ट्स अवे जो आबेन यूनिट चुँ आ मिटर पर सेकंड छे अनने cycle per second fine करवानु छे तरा अंगलंबाई येटले meter fine करवानु छे तो सु कराई अब येनो ratio लहीले ये तो meter मढी चाई तो velocity माते नो equation आविर्थे चे वेक बराबर lambda into f velocity बराबर wavelength multiplied by frequency तो wavelength चे ये fine करवानी चे V बराबर lambda into frequency value मुखो velocity आपली चे 340 meter per second lambda unknown frequency 256 hertz per cycle per second so lambda is equal to 340 upon 256 I equation याद राखो अथवा I equation याद राखो बही सहीम चे lambda बराबर V upon f करो एला answer आउसे lambda बराबर 1.3281 meter तो आजे धोनी चे येना तरांग नी तरांग लंबाई 1.3281 meter असे हवे जो आए equation ने याद के वीड़ते राखो ये आपने चुई तमें जुगो के lambda चे नो एकम सूचे meter चे frequency नो एकम सूचे cycle per second तो meter into cycle per second करो तो सु मढ़ से meter per second एला V मढ़ी गयो meter into cycle per second एला meter per second थे गयो तो आए equation आपने एरिक याद रिजयो से V is equal to lambda into F अचे एक एक एक्जामपल गणिये इला आपने concept चे वदारे क्लियर था से 340 meter per second ना वेग अने 2400 hertz ना आवर्तन धरावता वनी तरंग नी तरंग लंबाई नी गणतरी करो Find out velocity ओवा Find out wavelength of a sound wave having velocity 340 meter per second and frequency 2400 hertz तो वेग आपेलो चे 340 meter per second frequency आपेली चे 2400 hertz अथवा 2400 cycle per second wavelength लेमडा चे find करवानी चे तो अपे पास equation छे V बराबर लेमडा इन टू एफ अए equation लगो इमा जे जे परामेटर आपेला चे लगी देए अथवा लेमडा बराबर वेलोसिटी ना चे दमा frequency velocity आपेली चे 340 meter per second frequency आपेली चे 2400 hertz यह आपने ध्यान राखवानू जे हर्ट्स मा फ्रिक्वंसी चे मुके लिए होई जो किलो हर्ट्स मा आपेली होए तो इने हर्ट्स मा convert करवाने दाखला तरीक यह उपने के फ्रिक्वंसी 2400 ना बतले 2.4 किलो हर्ट्स आपेली होए तो 2.4 मुल्टिप्रेट बें 1000 करो यह चोविस्सो हर्ट्स थाई जासे ए विल्यों यह मुक्वानी इले लेमणा बेराबरावसे 3400 ना चेद मा चोविस्सो एले वेविलें धावसे 0.1417 मुल्टिप्रों कदाच गनत्री मा भूल होई चलत्ति करेलू छे तो यह साचो तमारी जाए आंसर आव तो यह तमारी गणवानों के त्रहां 140 बागी आँ चोविस्सो करशो एले 0.1417 मा थलुक एरर होई शागे छे पन स्टेथ चेए बद्धा परफेक छे मित्रों अठ्यवेस्मो प्रब्लेम त्राना प्रब्लेम बाके छे आ त्राना प्रब्लेम पन पन मोस्ट आयम पी छे आ प्रब्लेम तमाए चाते क स्वावसे, find out the frequency of a sound wave traveling in a wave with wavelength 0.85 meter तरंग लंबाई आपे लेचे 0.85 meter अने वेग आपे लो छे 340 meter पर सेकंड एले ध्वन्यू नो वेग आपे लो छे 340 meter सेकंड इनुवर्सेले meter पर सेकंड स्ट्वेर फ्रिक्वेंसी एव फाइंड करवानू चे लेमडा नी वेल्यू आप चे यस 0.85 meter चे यस तो फ्रिक्वेंसी माते नो एक्वेशन आपने खबर चे वेलोसीटी बराबर लेमडा इन्टु फ बदी वेल्यू मुको वेलोसीटी बराबर 340 meter पर सेकंड लेमडा 0.8585 meter आपे लो छे इन्टु फ्रिक्वेंसी सो फ पराबर 340 अपन 0.85 एले आपने बद्दा ने आप प्रोब्लेम गणता आवर से थोड़ो जूदू एक्जाम्पल फाइंड वेलोसीटी ओफ आ साउंड वेव हेविंग फ्रिक्वेंसी 20 किलो हर्ट्स एन्ट वेवलेंद 0.017 meter आपे लो छे वेलोसीटी फाइंड करवानी छे वेक बराबर फाइंड करवानों छे फ्रिक्वेंसी आपे लीचे 20 किलो हर्ट्स एन्या भूल्थवानी संभावना छे किलो हर्ट्स एन्ये पेला हर्ट्स मां कनवर्ट करवान किलो एटले हजार एले 20,000 हर्ट्स तरी जसे लेमडा जे आपेलू छे 0.017 meter कदा चे एव बने क्या लेमडा नी वेल् से वेल्योसिटी बराबर लेमडा इन्टो एफ बदी वेल्यू मुको लेमडा बराबर 0.017 meter फ्रिक्वेंसी वी सेजर सेकल पर सेकंड सेकल पर सेकंड इंटो मिटर एटले 340 मिटर पर सेकंड तो ओगंत्री सुवां एग्जांपल छे एन्नों आंसर चे ए 340 मेंटर पर सेक इमां डेटा इस्वां आपे लोग से आपड़े चुए अ स्टील वायर इस यूज़्ड तू लीफ्ट अ लोड ओ फाव किलो न्यूटन पाच किलो न्यूटन नों वजन छे एम उचे को आमाटे एक स्टील ना वायर नों उप्योब थाई चे तो स्टील नों वायर जे चे एना वण खेचान केतलों लगत catching on 416 से बेवायर जुपाच किलो न्यूटन वजनू जे एक लिए बेवायर जों पाच किलोन न्यूटन जेटलों मेगानुटन पर मीटर स्वेर अथ्वा 100 मेगा पास्का फाइंड आउट डायमेटर ओफ इस वायर आजे तार छे इनो व्यास हस्ट तो स्ट्रेस माटनू इक्वेशन छे अधिया रमातर एक लशन आपने याद राख वानू छे इस प्रेस प्राबर बर्ड ना चेदमा ख्यत्रफण तो यह प्राइबर लोचे 100 न्यूटन पर मिलीमिटर स्क्वेर अथ्वा 100 मेगा पास्कल इना बर्याबर लोड आपने पांचेजार न्यूटन इना चेदमा एरिय तो एरिया बरबर केटलो होसे 5,000 चेदमा 100 एटले 50 mm2 आ एनू क्ष्यत्रफण थागेऊ टोटल एरिया चे 50 mm2 तो तार जेचे इनू डायमेटर केटलो हो थाई तो एरिया बरबर 5,000 इना बरबर 50 से तो D ने सुत्रन नों करतवा बनाओ एले D2 बरबर 50 गुणिया 4 ना चे 7.98 mm से 8 mm तो आजे तार छे एनो व्यास 8 mm चेटलो हो जोई है तो ए आजे स्ट्रेस चे एनने सर्न करी सक्से औने आ लोड जेचे एटलो उचकी सक्से आजे प्रोड आज मित्रो आज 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 उनने बदाने विश्ची वाल दर बेस्ट.